स्वागत दोस्तों आप सभी का आपके अपने चानल टीवी का पठाका में जहाँ आपको बिलती हैं स्टार प्लस सूपर हिट सीरियल गुम है किसी के प्यार में से जुड़ी हुई हर एक लेटेस्ट अपडेट्स दोस्तों बताते हैं आपको लेटिस्ट प्रोमो के बारे में कहानी में आने वाले उस बड़े मोड के बारे में जिसके बाद अक्का साहिप के पैरो तले जबीन खिसकने वाली है अक्का साहिप के सपनों में भी ऐसा कुछ नहीं हुआ होगा बुरे खयालों में भी इतना बुरा उन्होंने नहीं सोचा होगा जितना उनके साथ होने वाला है जी हाँ, वेल स्टेज पर सई और विराट की जंदगी को दर्शाने वाली है उनकी बेटी सवी और उसका सांध देगा इशान भोसले ऐसे में दोस्तों इशान भोसले और सवी दोनों पती-पतनी का एक ऐसा किरदार निभाते हैं कि निभाते-निभाते कब वो एक दूसरे के पती-पतनी बन जाते हैं वो खुद नहीं समझ पाते वो एक दूसरे के साथ इतने जादर real लग रहे होते हैं कि हर कोई पीछे से audience में ये कहता है ऐसा लग रहा है जैसे ये दोनों सच में पती-पतनी है ऐसा लग रहा है जैसे इनकी सच में शादी हो गई है वाउ ये दोनों एक दूसरे के साथ कितना जचते है ये सुनकर सुरेखा गुस्ते के मारे तमतमाने लगती है और बीच शो में ही स्टेज पर चड़कर सवी के उपर चिल लाने लगती है ऐसे में दोस्तों सवी और इशान एक दूसरे के तरफ देखते हैं लेकिन उन्हें कुछ समझ नहीं आता कि अब वो क्या करें क्योंकि बड़ी-बड़ी मीडिया कवरेज है सामने इतने बड़े गेस्ट हैं अगर उन्होंने हलका सा भी रियक्ट किया तो उनके कॉलेज की बदनामी हो जाएगी ऐसे में दोस्तों पास में रखी सई विराट की जो तस्वीर है उसे हाथ में लेकर सभी का हाथ पकड़ता है इशान और कहता है कि इनके प्रेम कहानी को दर्शाना भी हमारा फर्ज है इनके तरह हम भी एक ऐसे कपल बनेंगे ऐसे पती-पतनी बनेंगे भले ही उनकी शादी समझोते में क्यों न हुई हो लेकिन हम एक दूसरे का सपना जरूर पुरा करेंगे एक दूसरे का होसला कभी भी तूटने नही ही देंगे एक दूसरे को हम भले प्यार ना करते हो लेकिन एक दूसरे के साथ एक ऐसी दोस्ती का रिखेंगे जिसके बारे में दुनिया एक मिसाल देने लगेगी यह सुनकर कहीं न कहीं सुरेखा को लगता है कि ये दोनों अपना एक्ट खतम नहीं कर रहे हैं उसे रिलाइज होगा कि सामने मीडिया बैठी है इसी लिए सवी और जो दूसरा मेरा बेटा इशान है ये दोनों के दोनों ऐसा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये सब कुछ भी एक्ट का पार्ट है और ऐसे में सुरेखा की भरी बेजती होने वाली होती है लेकिन सवी और इशान अपने कॉलेज की इज़त और अपनी अक्का साहिव की इज़त को बचा लेते हैं जिसके बाद सुरेखा चुप चाप मूँ छुपाती हुई बैक स्टेज चली जाती है और हर किसी को लगता है कि ये कॉलेज कितना अच्छा है यहां के प्रोफेसर और डायरेक्टर भी पार्ट बने हैं और कितने रियालिटी के साथ इन्होंने शो दिखाया है जिसके बाद गवाची गैंग को काफी शाबाशी भी मिलती है वेल आप लोग इस नई कहानी से कितने जादो खुश हुए हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथी व